लेकर तो मध्यप्रदेश के कीस जिलों में आंधी और बारिश का अलट जारी किया गया है राइसेन, नर्मदापुरम, बैतूल, छिनबाडा और सिबनी में यलो अलट जारी हुआ है तो इदर हर्दा, सीहोर, ग्वालियर, भिंड और दतिया टीकमगड में भी बारिश के आसार जारी गए है तो ग्वालियर निमाडी में गर्मी का असर बना रहेगा लेकिन मध्यप्रदेश के अभी कीस जिलों में आंधी और बारिश का अलट जारी किया गया है तो आपको बता दे की लगातार जिस तरह से अब गर्मी देखने को मिली थी थोड़ी सी रहत इस बारिश और आंधी के बाद गर्मी से निजात लोगों को मिलती नजर आएगी मध्यप्रदेश के 21 जिलों में अलट जारी किया गया है और चले अधिक चानकारी के लिए हमारे सहियोगी रंजणा हमारे साथ जुल गई है रंजणा मध्यप्रदेश के 21 जिलों में आंधी बारिश का अलट जारी हुआ है क्या अपडेट है जी दिनिश मध्यप्रदेश के गर बात कर ली जाए तो यहाँ पर प्री मौनसून अक्टिविटी शुरू हो गई है और प्रदेश भर के जादतर जिलों में बारिश को लेकर मौसम बिभाग ने अलट जारी किया है लेकिन बारिश अभी दो से तीन दिन पहरे जोस तरीके से हलकी हलकी बारिश होई थी उसके बाद लगातार उमस बड़ी थी और उसमस ने लोगों को बेहाल कर दिया है और आप लोग राहत जरूर चाह रहे हैं ऐसे में जब मौसम बिभाग ने अलट जारी किया है वो भी प्रदेश भर के कीस जिलों में तो आज और कल प्रदेश भर के जादतर जिले जो हलकी हलकी बारिश के साथ जो बूदा बांदी है उससे तरबतर होते हुए नजर आएंगे लेकिन लोग यही चाहते है कि उनको गर्मी से राहत मिले उमस से राहत मिले दिनेश लेकिन जब 25 जून के बाद वहते प्रदेश में पूरी तरह से मानसुन अपनी आमद दर्श कराएगा उसके बाद जरूर इस तरीके से जो गर्मी है उमस है और तापमान है उससे थोड़ी सी जो राहत है बढ़ते हुए तापमान से थोड़ी सी राहत जरूर मिल स जरूर पया है तो थोड़ुर द जरूर क्थक्न है干 मतुछिश प्रदेश बांस ने